जारखंड की राजधानी राची में सहजानन चौक और हर्मू चौक के बीच सुश्मा बढ़ाईक को दिन धारे गोली मार दी गई है। जानकारी के मताबिक पदमाशों ने सुश्मा बढ़ाईक पर अटैक उस वक्त किया जब वा अपने बॉडी गार्ड के साथ बाइक पर जा रही थी। सुश्मा बढ़ाईक को गोली लगने के बाद आननफानम में धायल अवस्था में रिम्स में भरती कराया गया है। पिलहार उनका इलाज चल रहा है। वही घटना की सूचना फुलिस को दी गई है। फुलिस आरुपियों की तलाश में चुट गई है। हादसे के बाद मौके पर अफ्रात अफ्री मच गई। तड़ातर गोलिया चलने से इलाके में हर कम मच गया। चीक पुकार मचने लगी। करया जा रहा है कि घटना सुभा करीब साड़े नौ बजे के आसपास हुई है। राँची के अर्गोडा थाना शेत्र के सहजानन शौप के पास आरुपियों ने सुष्मा पर गोलिया बसाई। वारदात को अंजाम देने के बाद आरुपी मौके से फरार हो गए। कोलिस आरुपियों की तलाश के लिए वारदात के आसपास लगे CCTV फुटेज खंगाल रही है। को अंजाम दिया गया। राजधानी राची में अपरादियों के हौसले बुलंद हैं वे रोज किसी न किसी वारदात को अंजाम दे रहे हैं। अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें। साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले। खब्सक्राइब करें।